नमस्कार दोस्तों, मैं चंद्रहास एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। ये ज्योग्राफी का फोर्थ लेक्चर है और इस लेक्चर में हम बहुत ही शानदार तरीके से ज्योग्राफी का जो टॉपिक होगा वो बड़े ज़बरदस्त तरीके से पढ़ेंगे। आप मेरे साथ में बने रहें, बहुत शानदार ये क्लास होने वाली है और बहुत ही ज़बरदस्त ये टॉपिक होने वाला है। आज से पहले आपने हमारे तीन लेक्चर देखे होंगे, बड़े शानदार तरीके से, बड़े लाजवाब तरीके से हम ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं। तो प्यारे साथियों, यदि आपको हमारी ये जीएस की क्लासें अच्छी लग रही है तो इनको शेयर भी कीजिएगा और आप अपने दोस्तों से बोले कि वो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हमारे साथ में जुड़े और स्पेशल ज्योग्राफी जीएस की ये क्लासें अटेंड करें और पढ़ें, ठीक है। तो आज हम इन क्लासों के अंदर, आज हम इस क्लास में, इन क्लासों में नहीं, आज हम इस क्लास में, इस ज्योग्राफी की वीडियो में या इस ज्योग्राफी के लेक्चर में आज हम बात करेंगे भारत की जो इक्वेटिक बाउंड्री लाइन है, जलीय सीमा रेखा है उसकी। लास्ट टाइम हमने ज्योग्राफी के तीसरी क्लास में, तीसरे लेक्चर में, तीसरे वीडियो में हमने जिक्र किया था कि भारत की जो सीमा रेखा है ना, भारत की सीमा रेखा, भारत की जो सीमा रेखा है उसके बारे में पढ़ा था दोस्तों। भारत की बाउंड्री लाइन है, सीमा रेखा, उसके बारे में हमने प्यारे दोस्तों आपसे बताया था कि भारत की जो सीमा रेखा है वो टू पार्ट्स में डिवाइड की हुई है, जिसमें फर्स्ट ऑन ऑल आता है अपने पास में स्थलीय सीमा रेखा। फर्स्ट नाम आता है स्थलीय सीमा रेखा, जिसे आप इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन के नाम से भी जानते हैं। सेकंड अपने पास में नाम आता है किसका, तो आप बताएंगे दोस्तों जलीय सीमा रेखा, जिसे आप इक्वेटिक बाउंड्री लाइन के नाम से जानते हैं। जिसे आप किस नाम से जानते हैं, तो आप बताएंगे इक्वेटिक बाउंड्री लाइन के नाम से जिसे आप जानते हैं। तो लास्ट में दोस्तों हमने बताया था कि सीमा रेखा बाउंड्री लाइन जो भारत की दो हिस्सों के अंदर बटी हुई है, उसमें से हमने एक पढ़ ली थी और उसमें हमने बता दिया था कि भारत की स्थलीय सीमा रेखा कैसी है, कौन कौन से पॉइंट इससे संबंधित है, वो सारी चीजें हमने बताई थी। आज हम भारत की जो इक्वेटिक बाउंड्री लाइन है, जलीय सीमा रेखा है, उसके बारे में अध्ययन करेंगे और बहुत ही शानदार ये वीडियो होगी। आप वीडियो को अंत तक देखना और अपने साथ में कॉपी पेन लेके बैठना, साथ के साथ में इन पॉइंटों को आप नोट भी करते रहना। दोस्तों मजा आ जाएगा आज की वीडियो देख के। तो आज की वीडियो का अपना जो मुख्य रूप से टॉपिक है ना, मुख्य रूप से टॉपिक है उसका, जो आज की वीडियो का मुख्य टॉपिक है अपने पास में, तो भारत की जो जलीय सीमा रेखा है, भारत की जो इक्वेटिक बाउंड्री लाइन है, भारत की जो जलीय सीमा रेखा है, आज अपना ये मुख्य टॉपिक है, मुख्य टॉपिक है। तो यदि हमने भारत की जलीय सीमा रेखा देखनी है, यदि हमने भारत की जलीय सीमा रेखा के बारे में पढ़ना है, तो हमने दक्षिण भारत का साउथ इंडिया का एक मैप बनाना पड़ेगा, क्योंकि हमने जब स्थलीय सीमा रेखा पढ़ी थी, जब हमने इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन पढ़ा था दोस्तों, तो हमने उत्तर भारत, नॉर्थ इंडिया का मैप बनाया था, उसी के आधार पर हमने पढ़ा था। तो यदि हमने दोस्तों जलीय सीमा रेखा के बारे में अध्ययन करना है तो हमने एक दक्षिण भारत का, साउथ इंडिया का एक मैप बनाना पड़ेगा। दक्षिण भारत का एक मैप बनेगा, उसी के आधार पर हम भारत की जो भी जलीय सीमा रेखा वगैरह है उनके बारे में अध्ययन कर पाएंगे। तो हम ऐसा मान लेते हैं कि अपने पास में एक दक्षिण भारत है। लेकिन प्यारे दोस्तों कि मैं आपसे एक चीज बता दूं, बहुत ही जबरदस्त पॉइंट है कि जलीय सीमा रेखा या जो भी देश, जो भी देश सागर अथवा महासागरों के साथ में लगते हैं, पूरे वर्ल्ड के देशों का बात कर रहे हैं, जो भी देश पूरे विश्व में सागर अथवा महासागरों के साथ में अथवा खाड़ियों के साथ में, गल्फ्स के साथ में लगते हैं, या जो भी देश पानी के साथ में लगते हैं, उन देशों की जलीय सीमा रेखा को बांटने के लिए एक समझौता होता है 1982 के अंदर। जो भी देश पानी के साथ में लगते हैं, कहने का मतलब जो भी देश सागर अथवा महासागरों के साथ में अथवा खाड़ियों के साथ में लगते हैं, उनकी जो इक्वेटिक बाउंड्री लाइन है, उनकी जो सीमा रेखा है, उसको बांटने के लिए 1982 में पूरे वर्ल्ड के सभी देशों के साथ में एक समझौता होता है। सभी देशों का एक समझौता होता है और उस समझौते को अंकलोस के नाम से जाना जाता है। तो कहने का मतलब जो भी देश सागरों के साथ में, महासागरों के साथ में, खाड़ियों के साथ में लगते हैं, पूरे विश्व के जितने भी देश हैं और वो देश सागर अथवा महासागरों के साथ में लगते हैं, उनकी जलीय सीमा रेखा को अंकलोस के समझौते के आधार पर बांटा गया। अंकलोस, अंकलोस के समझौते के आधार पर बांटा गया। प्यारे साथियों, बड़ा जबरदस्त प्रश्न है, बड़ा शानदार क्वेश्चन है कि जो भी देश सागर अथवा महासागरों के साथ में, खाड़ियों के साथ में लगते हैं, उनकी सीमा रेखा को अंकलोस के आधार पर बांटा गया। अंकलोस का एक समझौता हुआ था, यह समझौता 1982 के अंदर हुआ था, 1982 के अंदर हुआ था। अंकलोस मतलब United Nation Convention on the Law of Sea. UNCLOS मतलब United Nation Convention on the Law of Sea, ये अंकलोस की फुल फॉर्म है और जिसे आप किस नाम से भी जानते हैं, संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून संधि। संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून संधि के नाम से हिंदी में जानते हैं। और यह समझौता 1982 में होता है और इसी समझौते के आधार पर जलीय सीमा रेखा को बांटा गया। लेकिन कितने हिस्सों में बांटा है वो भी हम बताएंगे, आप मेरे साथ में बने रहें। तो प्यारे साथियों, अंकलोस का समझौता हुआ 1982 के अंदर, लेकिन उस समय कहा गया था कि जिस दिन, जिस दिन इस समझौते के ऊपर, जिस दिन इस समझौते के ऊपर 60 देश हस्ताक्षर कर देंगे, जिस दिन इस समझौते के ऊपर 60 देश सिग्नेचर कर देंगे, 60 देश सिग्नेचर कर देंगे, हम उसी दिन से ये समझौता लागू कर देंगे। तो 1982 में ये समझौता हुआ और 60वां देश हुआ करता था जिसका नाम क्या था दोस्तों? गुयाना, जिसका नाम था गुयाना। इस गुयाना ने इस समझौते के ऊपर उन्नीस सौ चौरानवे में सिग्नेचर किए थे। गुयाना ने उन्नीस सौ चौरानवे में 1994 में सिग्नेचर किए थे और भारत सरकार ने यह समझौता उन्नीस सौ पचानवे में अपनाया था। और भारत सरकार ने यह जो समझौता है यह दोस्तों भारत सरकार ने उन्नीस सौ पचानवे में अपनाया था। बड़े शानदार तरीके से ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। अंकलोस का समझौता होता है उन्नीस सौ बयासी में, लेकिन उस समय कहा गया कि जिस दिन इस समझौते के ऊपर साठ देश, 60 देश सिग्नेचर कर देंगे उसी दिन से ये समझौता लागू हो जाएगा। साठवां देश जिसका नाम गुयाना था, जिसने उन्नीस सौ चौरानवे में सिग्नेचर किए थे और भारत सरकार ने यह समझौता उन्नीस सौ पचानवे में अपनाया था। ठीक है, यहां तक क्लियर होना चाहिए, यहां तक क्लियर। और नहीं, ये सारी चीजें आप नहीं लिख पा रहे तो वीडियो को बैक करके लिख लीजिए। तो अंकलोस के समझौते के आधार पर जो भी देश सागरों के साथ में, महासागरों के साथ में, गल्फ के साथ में, खाड़ियों के साथ में लगते हैं, उनकी बाउंड्री लाइन को तीन हिस्सों में बांट दिया। उनकी जो बाउंड्री लाइन है ना, उनकी जो जलीय सीमा रेखा है, उसको थ्री पार्ट्स में दोस्तों डिवाइड कर दिया। सबसे पहले अपने पास में नाम आता है प्रादेशिक जल सीमा। प्रादेशिक जल सीमा, प्रादेशिक जल सीमा जिसे आप टेरिटोरियल सी के नाम से जानते हैं, टेरिटोरियल सी, टेरिटोरियल सी के नाम से जानते हैं। सेकंड अपने पास में नाम आता है संलग्न क्षेत्र। संलग्न क्षेत्र मतलब आप उसे संलग्न क्षेत्र को कॉन्टिगस जोन के नाम से, कॉन्टिगस जोन के नाम से जानते हैं। और थर्ड अपने पास में नाम आता है अनन्य आर्थिक क्षेत्र, अनन्य आर्थिक क्षेत्र, अनन्य आर्थिक क्षेत्र। और ये अनन्य आर्थिक क्षेत्र जिसे आप एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के नाम से जानते हैं, एक्सक्लूसिव। तो जो भी देश, जो भी देश भाई साहब जलीय सीमा रेखा बनाते हैं, उनकी सभी देशों की जो बाउंड्री लाइन है, इक्वेटिक बाउंड्री लाइन है, उसको थ्री पार्ट्स में बांटा है। जैसी सीमा रेखा, जलीय सीमा रेखा हम भारत की पढ़ेंगे, वैसे ही सारे देश जो विश्व में जलीय सागरों के साथ में लगते हैं, उनकी भी सेम टू सेम ऐसी ही जलीय सीमा रेखा है। फर्स्ट प्रादेशिक जल सीमा, सेकंड अपने पास में संलग्न क्षेत्र कॉन्टिगस जोन, और थर्ड अपने पास में नाम आता है अनन्य आर्थिक क्षेत्र, अनन्य आर्थिक क्षेत्र। अब अपने पास में फर्स्ट नाम आता है प्रादेशिक जल सीमा। ये प्रादेशिक जल सीमा कितने समुद्री मील तक होती है तो आप बता देना दोस्तों, 12 समुद्री मील। 12 समुद्री मील है, या समुद्री मील को अपन किस नाम से भी जानते हैं, नोटिकल मील के नाम से। तो 12 समुद्री मील तक, 12 समुद्री मील तक का यदि हम देखें ना, तो 12 समुद्री मील तक अपने पास में ये वाला जो क्षेत्र है ना, ये वाला क्षेत्र, ये वाला क्षेत्र जो भाई साहब किस नाम से जाना जाता है तो आप बता देना प्रादेशिक जल सीमा के नाम से। 12 समुद्री मील तक अपने पास में प्रादेशिक जल सीमा है, 12 नोटिकल मील तक, 12 समुद्री मील तक पूर्ण तरीके का अधिकार है, संपूर्ण अधिकार है भारत का।
यदि 12 समुद्री मील के अंदर किसी भी प्रकार का कोई भंडारण वगैरह मिलता है, भंडार वगैरह मिलता है, तो उससे भारत किसी को नहीं देगा, 100% हिस्सेदारी रहेगी किसकी, तो आप बताएंगे भारत की। भारत संपूर्ण तरीके की रक्षा करता है। 12 समुद्री मील के अंदर कोई प्रवेश कर जाता है तो सूट एंड साइट का ऑर्डर उड़ा दो भाई साहब दुश्मन देश को, तो कोई भी 12 समुद्री मील तक भारत का संपूर्ण अधिकार होता है। लेकिन दोस्तों समुद्री मील को आप नॉटिकल मील के नाम से भी जानते हैं, ये पॉइंट भी ध्यान रखिएगा। लेकिन समुद्री मील जो जिक्र आया है समुद्री मील का, तो एक समुद्री मील होता ही कितना है, एक समुद्री मील कितना होता है, समुद्री मील या जिसे हम नॉटिकल मील के नाम से जानते हैं, एक नॉटिकल मील कितना होता है, तो एक समुद्री मील या नॉटिकल मील अठारह सौ बावन मीटर होता है, अठारह सौ बावन मीटर। और किलोमीटर में तब्दील करना होगा, किलोमीटर में बदलना होगा तो 1.852 किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है। किलोमीटर पूछे तो 1.852 किलोमीटर और मीटर में पूछे तो अठारह सौ बावन मीटर। ये क्या होता है, एक समुद्री मील या एक नॉटिकल मील होता है, ध्यान रखिएगा। तो ये चीजें आप ध्यान रखिएगा, संपूर्ण अधिकार। उसके बाद में अपने पास में नाम आता है संलग्न क्षेत्र, कॉन्टिगस जोन। कॉन्टिगस जोन जो अपने पास में 24 नॉटिकल मील तक होता है, 24 समुद्री मील तक होता है। यहाँ ये वाला जो क्षेत्र है ना, ये वाला क्षेत्र, ये अपने पास में भाई साहब कितने समुद्री मील तक है, तो आप बता देना 24 समुद्री मील तक। और ये अपने पास में कौन सा क्षेत्र है दोस्तों, तो संलग्न क्षेत्र। 24 समुद्री मील के अंदर, 24 समुद्री मील का यदि जिक्र करें, 24 समुद्री मील के अंदर दोस्तों भारत का पानी या 24 समुद्री मील तक भारत का पानी बंगाल की खाड़ी में, हिंद महासागर में और अपने अरब सागर में किसी भी कारण से दूषित हो जाता है, किसी भी कारण से ये पानी खराब हो जाता है, तो इसकी साफ सफाई की जिम्मेवारी भारत की है, भारत की। कहने का मतलब समुद्र में, सागर अथवा महासागरों में साफ सफाई की जिम्मेवारी, स्वच्छता की जिम्मेदारी कितने समुद्री मील तक होती है, तो 24 समुद्री मील तक होती है। किसी भी देश का जहाज, पानी वाला जहाज या हवाई जहाज, किसी भी देश का जहाज अथवा हवाई जहाज इस सीमा में प्रवेश करेगा तो भारत उससे टैक्स वसूलेगा, टैक्स वसूलेगा। कहने का मतलब भारत का टैक्स वसूलने का अधिकार, कहने का मतलब भारत का वित्तीय अधिकार, वित्तीय अधिकार कितने समुद्री मील तक है, 24 समुद्री मील तक। अब आप कहेंगे सर जहाज तो मान लिया पानी के ऊपर, पानी के नीचे नीचे आ जाता होगा, लेकिन इस क्षेत्र के ऊपर से कोई हवाई जहाज भी गुजरेगा ना, किसी देश का हवाई जहाज भी गुजरेगा इस क्षेत्र के ऊपर से, इस वाले क्षेत्र के ऊपर से, तो उसका भी टैक्स भारत सरकार को देना होगा। भारत सरकार उससे भी टैक्स लेगी, बिना अनुमति के कोई भी विमान इस क्षेत्र के ऊपर से गुजर ही नहीं सकता, वरना कहानी खत्म कर देंगे भाई साहब, ठीक है। उसके बाद में अपने पास में नाम आता है अनन्य आर्थिक क्षेत्र, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। बहुत शानदार पॉइंट है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो भाई साहब कितने समुद्री मील तक है, तो दोस्तों आप बता देना बारह, दो सौ समुद्री मील, 200 नॉटिकल मील या 200 समुद्री मील तक अपने पास में पड़ता है अनन्य आर्थिक क्षेत्र।
ये अपने पास में ये वाला जो एरिया पड़ता है ना दोस्तों, ये वाला जो एरिया पड़ता है, ये भाई साहब 200 समुद्री मील तक का क्षेत्र है। ये अपने पास में किस नाम से जाना जाता है, तो आप बताएंगे अनन्य आर्थिक क्षेत्र। अब अनन्य आर्थिक क्षेत्र की विशेषता क्या है, ये किस लिए फेमस है? तो भाई अनन्य आर्थिक क्षेत्र एक्चुअल में क्या है, यदि भारत, यदि इंडिया कोई भी नया द्वीप बसाना चाहता है, नया आइलैंड बसाना चाहता है, तो 200 समुद्री मील तक बसा सकता है। यदि भारत या नया या इंडिया कोई भी द्वीप बसाना चाहता है, आइलैंड बसाना चाहता है, तो 200 समुद्री मील तक बसा सकता है, नो प्रॉब्लम, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, ध्यान रखिएगा। और यदि भारत किसी भी मिसाइल का प्रशिक्षण करना चाहता है, किसी बम का प्रशिक्षण करना चाहता है, तो 200 समुद्री मील तक कर सकता है, अनन्य आर्थिक क्षेत्र तक कर सकता है। 200 समुद्री मील के बाद जो भी देश सागरों के साथ में लगते हैं या नहीं लगते, 200 समुद्री मील के बाद जो भी देश सागरों के साथ में लगते हैं या नहीं लगते, सभी का सागर अथवा महासागरों के अंदर समान अधिकार है। चाहे कोई देश सागरों के साथ में, महासागरों के साथ में लगता हो चाहे ना लगता हो, सभी देशों का सागर अथवा महासागरों में 200 समुद्री मील के बाद में समान अधिकार होता है। ये आप जबरदस्त तरीके से ध्यान रखिएगा। प्यारे साथियों, यदि आपसे क्वेश्चन पूछे कि 200 समुद्री मील के बाद में क्या होगा, तो 200 समुद्री मील के बाद में सागर अथवा महासागरों के अंदर चाहे कोई देश सीमा, जलीय सीमा रेखा बनाता हो या ना बनाता हो, सभी का समान अधिकार होता है। लेकिन कुछ, कुछ देश ऐसे हैं जो बड़े स्तर के ऊपर मछली पकड़ते हैं, वो देश इस समझौते को नहीं मानते। जैसे चीन नहीं मानता, जैसे जापान नहीं मानता। ये बड़े स्तर के ऊपर मछली पकड़ने वाले देश हैं और ये मछली पकड़ते पकड़ते 200 समुद्री मील तो छोड़ो, किसी दूसरे देश की इक्वेटिक बाउंड्री लाइन में भी प्रवेश कर जाते हैं। तो कुछ देश जो ताकतवर मुल्क है वो गरीब देशों के अंदर चले जाते हैं, तो नहीं मानते वो इस समझौते को। लेकिन ये समझौता अंकलोस का 1982 में हुआ, लेकिन भारत ने उन्नीस सौ पचानवे के अंदर अपनाया था। इसके तहत जलीय सीमा रेखा को 3 पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, जो हमने बताया। लेकिन अब यहां से एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन क्या क्वेश्चन पूछता है वो देखें। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन सीधा क्वेश्चन पूछेगा कि प्रादेशिक जल सीमा कितनी होती है, तो आप बताएंगे 12 समुद्री मील। उसके बाद में स्टाफ सिलेक्शन कमीशन सीधा क्वेश्चन पूछेगा संलग्न क्षेत्र की चौड़ाई कितना होती है, और जैसे ये क्वेश्चन पूछेगा पहला ऑप्शन 24 समुद्री मील आएगा, और गलती से आपने पहला ही कर दिया तो तुरंत गलत हो जाएगा। संलग्न क्षेत्र जिसकी चौड़ाई का जिक्र करें ना तो 24 ना हो के 12 है, क्योंकि 12 समुद्री मील तक तो प्रादेशिक जल सीमा फैली है और 12 से आगे 12 ध्यान रखिएगा संलग्न क्षेत्र की चौड़ाई है। एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन आपसे सीधा प्रश्न पूछेगा, सीधा क्वेश्चन पूछेगा कि अनन्य आर्थिक क्षेत्र की चौड़ाई कितनी है, तो अनन्य आर्थिक क्षेत्र की चौड़ाई 24 से लेकर 200 तक है, तो कहने का मतलब ध्यान रखिएगा 106 किलोमीटर, 176, 176 किलोमीटर चौड़ा है अनन्य आर्थिक क्षेत्र, ये ध्यान रखिएगा। तो एक बार इन चीजों को मैं साफ कर रहा हूं, उसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे, उसके बाद में हम देखेंगे। तो प्यारे साथियों, यदि वीडियो आपको पसंद आ रही है, अच्छी लग रही है, तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आप अपने दोस्तों से बोलें कि वो हमारे साथ में जुड़ें और ये स्पेशल बैच प्राप्त करें, मतलब देखें। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में नाम आता है भारत के साथ में, भारत के साथ में कितने देश हैं जो जलीय सीमा रेखा बनाते हैं। भारत के साथ में जलीय सीमा रेखा बनाने वाले, जलीय इक्वेटिक बाउंड्री लाइन बनाने वाले कंट्री कितने हैं, कितने देश हैं जो भारत के साथ में जलीय सीमा रेखा बनाते हैं, इक्वेटिक बाउंड्री लाइन बनाते हैं। तो भारत के साथ में जलीय सीमा रेखा बनाने वाले देश कितने हैं, तो आप बता देना छह देश भारत के साथ में जलीय सीमा रेखा बनाते हैं, इक्वेटिक बाउंड्री लाइन, सिक्स कंट्री, ठीक है। जिसमें अपने पास में नाम आता है, यहां पर एक देश पड़ता है, एक पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान, यहां पर एक देश पड़ता है बांग्लादेश, और यहां पर अपने पास में एक देश पड़ता है जिसका नाम है म्यांमार। दिख रहा होगा ना, हाँ म्यांमार दिख तो रहा है थोड़ा सा ना। उसके बाद में यहां पर अपने पास में एक देश पड़ता है जिसका नाम क्या है, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया। यहां पर अपने पास में एक दोस्तों देश पड़ता है जिसका नाम क्या है, श्रीलंका। और यहां पर अपने पास में एक देश पड़ता है और उस देश का नाम क्या है, तो आप बताएंगे मालदीव, जो एशिया महाद्वीप का छोटा देश है, जो एशिया महाद्वीप का कैसा देश है, छोटा देश है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये छह देश ऐसे हैं जो भारत के साथ में जलीय सीमा रेखा बनाते हैं। भारत के साथ में इक्वेटिक बाउंड्री लाइन बनाने वाले देश पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार, इंडोनेशिया, श्रीलंका, मालदीव। लेकिन इनमें से कुछ देश ऐसे हैं दोस्तों, इनमें से कुछ देश ऐसे हैं दोस्तों जो भारत के साथ में जलीय सीमा रेखा भी बनाते हैं और जो भारत के साथ में इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन अथवा स्थलीय सीमा रेखा भी बनाते हैं। और भारत के साथ में जलीय अथवा स्थलीय सीमा रेखा, भारत के साथ में जलीय अथवा स्थलीय सीमा रेखा बनाने वाले देश कौन-कौन से हैं, तो आप बताएंगे पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार, जो भारत के साथ में जलीय सीमा रेखा भी बनाते हैं और जो भारत के साथ में स्थलीय सीमा रेखा भी बनाते हैं। आप दोस्तों अपने पास में यहां पर एक द्वीप पड़ता है जिसका नाम क्या है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। आप इनसे भलीभांति वाकिफ होंगे। अब इनमें से कौन सा देश भारत से किस प्रकार जुड़ा हुआ है, भारत के साथ में इन देशों के क्या-क्या पॉइंट बनते हैं, वो सारे पॉइंट मैं आपको यहां पर समझाऊंगा, आप मेरे साथ में बने रहें।
भाई यहाँ पर नीचे एक म्यांमार है, म्यांमार, और यहाँ पर एक म्यांमार का द्वीप पड़ता है जिसका नाम है कोको, कोको आइलैंड। आप दोस्तों, आप सभी को मालूम तो होगा ही द्वीप होता क्या है। द्वीप वो क्षेत्र होता है धरातल का जिसके चारों तरफ पानी लगा होता है। धरातल का वो एरिया जिसके चारों तरफ पानी लगा होता है द्वीप के नाम से जाना जाता है। तो एक म्यांमार का द्वीप पड़ता है जिसका नाम है कोको, कोको द्वीप, और यहां पर अपने पास में पड़ता है अंडमान। और म्यांमार के कोको द्वीप और अंडमान द्वीप के बीच में ये जो चैनल है ना, ये पानी का क्षेत्र है। ये क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है तो आप बताएंगे कोको चैनल के नाम से। कोको चैनल के नाम से ये क्षेत्र जाना जाता है, कोको चैनल के नाम से। तो प्यारे साथियों, चैनल होता ही क्या है या चैनल हम किसे कहते हैं, चैनल क्या होता है, चैनल किसे कहते हैं, चैनल क्या, क्या सिस्टम है चैनल। अरे पानी का वो संकरा मार्ग, पानी का वो छोटा मार्ग, पानी का वो संकरा मार्ग जो आपस में दो स्थलीय भागों को जोड़ता हो, पानी का वो संकरा मार्ग जो आपस में दो स्थलीय भागों को जोड़ता हो अथवा अलग करता हो, पानी का वो संकरा मार्ग जो आपस में दो स्थलीय भागों को जोड़ता हो अथवा अलग करता हो, जिसकी सागर अथवा महासागरों में चौड़ाई 200 से 300 समुद्री मील तक होती है, वही क्षेत्र चैनल के नाम से जाना जाता है। पानी का वो संकरा मार्ग जो आपस में दो स्थलीय भागों को जोड़ता हो, अलग करता हो, वही क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है तो आप बताएं। सॉरी भैया, वही क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है तो आप बताएंगे चैनल के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो म्यांमार के कोको द्वीप और भारत के अंडमान द्वीप के मध्य एक चैनल है जिसका नाम क्या है दोस्तों, तो आप बताएंगे कोको चैनल है। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में नाम आता है इंडोनेशिया का। इंडोनेशिया के बारे में आपने बहुत सुना होगा। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया की वैसे राजधानी भी बदल गई। इंडोनेशिया का यहां जिक्र कर ले अपन, भाई ये इंडोनेशिया है, इसका एक बार अपन यहां पढ़ लेते हैं। भाई इंडोनेशिया का जिक्र करें तो इंडोनेशिया विश्व के अंदर सबसे ज्यादा जो मुस्लिम रहते हैं ना, विश्व में सबसे ज्यादा जो मुस्लिम समुदाय के लोग रहते हैं वो इंडोनेशिया के अंदर ही निवास करते हैं। विश्व में सबसे ज्यादा मुस्लिम समुदाय के लोग कहाँ रहते हैं तो आप बताएंगे दोस्तों इंडोनेशिया में रहते हैं। इंडोनेशिया जिसकी पहले दोस्तों राजधानी जकार्ता होती थी, अब इंडोनेशिया की राजधानी क्या हो गई, नुसंतारा। नुसंतारा ये इंडोनेशिया की राजधानी हो गई। पहले क्या थी, जकार्ता, अब राजधानी क्या हो गई, नुसंतारा। किसकी हो गई तो आप बता देना इंडोनेशिया की। इंडोनेशिया का द्वीप करे तो यह विश्व का सबसे बड़ा, यह विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, आइलैंड ग्रुप है। देखो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप नहीं कह रहे हम तो, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कह रहे हैं। और विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया और विश्व का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड, ध्यान रखिएगा ग्रीनलैंड, और विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया। इस इंडोनेशिया में लगभग ऐसा बताए जाते हैं कि भाई साहब तेरह हजार द्वीप है, लगभग तेरह हजार द्वीप इंडोनेशिया के अंदर बताए जाते हैं। जनसंख्या वाले द्वीपों का जिक्र करें तो लगभग छह हजार द्वीप जनसंख्या वाले इंडोनेशिया के अंदर बताए जाते हैं। इंडोनेशिया है तो मुस्लिम बहुल कंट्री, लेकिन विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर, बौद्ध धर्म से रिलेटेड विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर, बौद्ध टेम्पल यदि जिक्र किया जाए बौद्ध टेम्पल का, तो इंडोनेशिया के अंदर ही पड़ता है। और उसका नाम क्या है तो आप बताएंगे दोस्तों, बोरोबुदुर बौद्ध मंदिर, बोरोबुदुर बौद्ध मंदिर। देखो बड़ा अपने आप में एक रोमांचक दृश्य है, ये रोमांचक पॉइंट है। विश्व में सबसे ज्यादा मुस्लिम कहाँ निवास करते हैं तो दोस्तों आप बता देना इंडोनेशिया में, इंडोनेशिया में। लेकिन विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर, विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर भी कहाँ है? इंडोनेशिया में, जिसका नाम क्या है? बोरोबुदुर। अब हमने बताया कि 6000 द्वीप ऐसे हैं जिनके ऊपर जनसंख्या रहती है, तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला द्वीप कौन सा है? तो आप बताएंगे दोस्तों जावा। जावा सर्वाधिक जनसंख्या वाला द्वीप है। लेकिन एक एसएससी का फेवरेट क्वेश्चन है कि जावा और सुमात्रा, जावा और सुमात्रा आइलैंड कहां पर स्थित है? ये दोनों इंडोनेशिया के आइलैंड है, एक द्वीप है दोनों इंडोनेशिया के, जावा और सुमात्रा। और जावा और सुमात्रा द्वीप कहां पर स्थित है तो आप बताएंगे इंडियन ओशियन में, हिंद महासागर के अंदर स्थित है। तो ये जो इंडोनेशिया है ना भाई साहब, इंडोनेशिया, ये जो इंडोनेशिया है, इस इंडोनेशिया का एक द्वीप पड़ता है यहां पर, और उस द्वीप का नाम क्या है तो आप बताएंगे दोस्तों सुमात्रा द्वीप। सुमात्रा, सुमात्रा अभी जो हमने बताया था ऊपर, इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप और भारत के ग्रेट निकोबार के मध्य जो चैनल है ना, ये पानी का चैनल, वो किस नाम से जाना जाता है? ग्रेट चैनल के नाम से, महान चैनल के नाम से, ग्रेट चैनल अथवा सुमात्रा चैनल के नाम से जाना जाता है। देखो इंडोनेशिया के, इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप और भारत के ग्रेट निकोबार के मध्य, ग्रेट निकोबार के बीच में या मिड में जो पानी का चैनल है, ये पानी का चैनल दोस्तों किस नाम से जाना जाता है? ग्रेट चैनल के नाम से अथवा सुमात्रा चैनल के नाम से जाना जाता है। अब अपने पास में, ठीक है, तो इंडोनेशिया पता लग गया कौन से चैनल के माध्यम से हमारे साथ में जुड़ा हुआ है। अब हम आएंगे अपने पास में श्रीलंका।
भारत का सबसे पड़ोसी समुद्री देश है। भारत का सबसे पड़ोसी समुद्री देश कौन सा है? तो आप बता देना श्रीलंका, जिसकी राजधानी दो है। एक तो जिसकी राजधानी कोलंबो है और एक जिसकी दूसरी राजधानी क्या है? जयवर्धनपुरे कोटा। जयवर्धनपुरे कोटा ये राजधानी है श्रीलंका की, और एक राजधानी कोलंबो है जिसकी कितनी राजधानी है? दो। भारत का सबसे पड़ोसी समुद्री देश का जिक्र किया जाए तो श्रीलंका। आप ये चीज देख रहे होंगे यहाँ पर, एक ये आप मैप भी देखते होंगे तो यहाँ पर एक लाइन सी नजर आती होगी। एक्चुअल में इस लाइन से या इस सेतु को हम किस नाम से जानते हैं तो आप बता देना दोस्तों, राम सेतु के नाम से। राम सेतु के नाम से भी जाना जाता है, राम सेतु के नाम से जानते हैं। राम सेतु कौन से दो देशों के बीच स्थित है? तो भारत और श्रीलंका के बीच। ऐसा बताया जाता है कि जब भगवान श्री राम माता सीता को लाने के लिए श्रीलंका गए थे तो यहाँ पर उन्होंने पत्थरों का एक ब्रिज बनाया था, पुल बनाया था समुद्र के ऊपर से, उसे ही राम सेतु के नाम से जाना गया। लेकिन मुस्लिम जो इतिहासकार हैं वो इसे किस नाम से जानते हैं तो आप बताएंगे आदम का पुल। आदम का पुल इसे मुस्लिम इतिहासकार कहते हैं। राम सेतु हिंदू मान्यताओं के अनुसार ये राम सेतु है, लेकिन मुस्लिम मान्यताओं के अनुसार या मुस्लिम इतिहासकार इस पुल को किस नाम से जानते हैं तो दोस्तों आप बता देना। देखो कोई भी दिक्कत होना तो कमेंट कर देना, मैं सॉल्यूशन कर दूंगा, लेकिन हम बड़े प्यार से समझ रहे हैं, बड़े प्यार से, प्यारे भाव से सारी चीजें पढ़ते चल रहे हैं। तो मुस्लिम मान्यताओं के अनुसार ये आदम का पुल है। उसके बाद में यहीं पर अपने पास में एक खाड़ी पड़ती है, मन्नार की खाड़ी। मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी मतलब गल्फ ऑफ मन्नार, मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी। और ये मन्नार की खाड़ी भाई भारत और श्रीलंका के बीच में ही स्थित है। ध्यान रखिएगा, भारत और श्रीलंका के बीच में ही स्थित है। यहीं पर, यहां पर अपने पास में दोस्तों एक द्वीप पड़ता है जिसका नाम है रामेश्वरम द्वीप। नाम तो सुना होगा आपने, रामेश्वरम द्वीप। रामेश्वरम द्वीप जिसका नाम बदल के दोस्तों क्या हो गया, पंबन द्वीप हो गया, पंबन द्वीप। भारत और श्रीलंका के बीच ही स्थित है रामेश्वरम द्वीप। और यहीं पर दोस्तों अपने पास में एक जल संधि पड़ती है जिसका नाम है पाक जल संधि। पाक जल संधि एग्जाम में बहुत बार एसएससी का फेवरेट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि पाक जलडमरू मध्य, पाक चैनल, पाक जल संधि या पाक स्ट्रेट कौन से दो देशों के बीच में स्थित है। तो पहला ऑप्शन भारत और पाकिस्तान मिलता है। अधिकतर बच्चे भारत और पाकिस्तान ही करके आते हैं, लेकिन तुरंत गलत हो जाता है क्योंकि पाक जल संधि है ना, पाक जल संधि वो भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है। तो भारत और श्रीलंका भारत के साथ में श्रीलंका जलीय सीमा रेखा बनाते हैं। तो भारत से श्रीलंका कौन कौन से पॉइंटों के माध्यम से जुड़ा हुआ है? तो पहला पॉइंट पाक जलसंधि भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है। दूसरा पंबन द्वीप अथवा रामेश्वरम द्वीप भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है। तीसरा राम सेतु या आदम का पुल भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है। चौथा मन्नार की खाड़ी, गल्फ ऑफ मन्नार, भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है, भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है। तो ठीक है, इन पॉइंटों को आप साथ के साथ में लिख लीजिए कि इस प्रकार से श्रीलंका भारत के साथ में जुड़ा हुआ है। उसके बाद में दोस्तों नाम आता है अपने पास में मालदीव, और ये मालदीव जिसकी कैपिटल का जिक्र करें तो दोस्तों माले जिसकी कैपिटल है, एशिया महाद्वीप का छोटा देश है मालदीव, जिसके ऊपर कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है, जिसके ऊपर जो भाषा बोली जाती है उस भाषा का नाम क्या है? तो दोस्तों आप बता देना, जिसके ऊपर जो भाषा बोली जाती है वो भाषा महल है, महल भाषा जिसके ऊपर बोली जाती है। लेकिन यहाँ पर अपने पास में एक द्वीप समूह पड़ता अपना, जिसका नाम क्या है तो आप बताएंगे लक्षद्वीप समूह। लक्षद्वीप समूह, यहाँ पर अपने पास में एक द्वीप समूह पड़ता है जिसका नाम है लक्षद्वीप समूह। और लक्षद्वीप समूह के अंदर दोस्तों टोटल द्वीप 36 है, 36 लक्षद्वीप समूह के अंदर। लेकिन लक्षद्वीप समूह का एक द्वीप पड़ता है नीचे जिसका नाम है मिनिकाय द्वीप, मिनिकाय द्वीप, मिनिकाय द्वीप, मिनिकाय आइलैंड। तो मिनिकाय आइलैंड और मालदीव कंट्री के बीच, मिनिका, मिनिकाय आइलैंड और मालदीव कंट्री के बीच में कौन सा चैनल है? तो यहां से भाई एक चैनल गुजरता है और उस चैनल का नाम है आठ डिग्री चैनल। आठ डिग्री चैनल, ध्यान रखिएगा, आठ डिग्री चैनल। आठ डिग्री चैनल का यदि हम जिक्र करें तो आठ डिग्री चैनल मिनिकाय और मालदीव देश के मध्य स्थित है। एक्चुअल में ये आठ डिग्री चैनल है ही क्या? तो आठ डिग्री जो चैनल है ना डिग्री दोस्तों, वो आठ डिग्री लैटिट्यूड है, नॉर्थन लैटिट्यूड आठ डिग्री, और वो आठ डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा जो मिनिकाय और मालदीव देश के बीच से गुजरती है, उसी कारण से इसका नाम क्या रखा गया है? तो दोस्तों आप बता देना, इसी कारण से इसका नाम क्या रखा गया है, आठ डिग्री चैनल। तो प्यारे साथियों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, मेरे साथ में बने रहना। बहुत शानदार तरीके से अपन ज्योग्राफी पढ़ते चलेंगे। तो आज ये ज्योग्राफी का फोर्थ लेक्चर था। फोर्थ लेक्चर में हमने भारत की जो इक्वेटिक बाउंड्री लाइन है उसके बारे में पढ़ा है, बड़े शानदार तरीके से पढ़ा है, बड़े प्यारे भाव से आपको हमने समझाया है। और मैं समझ सकता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी भी लगी होगी।
ये वीडियो आपके दिल और दिमाग में अच्छे तरीके से समझ में भी बैठी होगी। तो इसी प्रकार की ज़बरदस्त वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ में लगातार बने रहना, लगातार हमारे साथ में जुड़े रहें। आप अपने दोस्तों से बोले कि ज़्यादा से ज़्यादा सारे दोस्त आपके इस बैच को ज्वाइन करें, क्योंकि बैच बड़ा ही शानदार होने वाला है। इस बैच में पढ़ाई बहुत ही लाजवाब होने वाली है। तो प्यारे साथियों, आप मेरे साथ में बने रहना और देखते रहना जीएस स्पेशल। जीएस स्पेशल मतलब विशेष रूप से ज्योग्राफी, क्योंकि जीएस में हम काफ़ी अलग-अलग सब्जेक्ट पढ़ते हैं और जिसमें एक सब्जेक्ट अपने पास में आता है ज्योग्राफी, और वो ज्योग्राफी आपको हम ही पढ़ाएंगे। तो आप मेरे साथ में बने रहें। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम इतना ही करेंगे और बहुत जल्द मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद दोस्तों।